नमस्कार, Mahadev classes में आप सभी का स्वागत है। मैं आज आपके सामने amrita Shergill के बारे में बताने जा रही हूँ। तो और इससे पहले एक जानकारी और है कि भविष्य में जल्दी ही Dsssb, Dsssb के जो है फॉर्म आने वाले हैं, जिसमें ड्राइंग की काफ़ी यानी 500 से 600 के करीब जो है सीट उसमें आपकी आने वाली है। ठीक है, कितनी? 500 से 600। तो सभी जो हैं ज़बरदस्त अपनी तैयारी में लगे रहें। तो amrita Shergill जो हैं, इनका जो जन्म था वो 1913 में हुआ था और मृत्यु जो हुई थी ये वो उनकी 1941 में हुई थी। तो amrita Shergill का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म जो था 30 जनवरी 1913 में हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? हंगरी के बुडापेस्ट में जो था इनका जन्म हुआ था। और ये जो आपके सामने है ये एक है नववधू का श्रृंगार, ये चित्र जो है, ठीक है। ये कब बनाया था? ये बनाया था इन्होंने 1937 में। कब बनाया था ये चित्र? 1937 में ये चित्र इन्होंने बनाया था। आगे है amrita Shergill ने कहाँ से शिक्षा पाई थी, यानी इन्होंने शिक्षा कहाँ से ग्रहण की थी? तो इन्होंने जो शिक्षा ग्रहण की थी वो पेरिस से की थी। आगे है पेरिस, पेरिस में किसके निर्देशन में तथा किस संस्थान से अमृता ने कला की शिक्षा ग्रहण की थी? तो पेरिस का था लूसिया साइमोन। किसके निर्देशन में की थी? लूसिया साइमोन के निर्देशन में इकोल दे बुआल Art में जो है इन्होंने शिक्षा जो थी प्राप्त की थी। भारतीय कला की प्रेरणा सर्वप्रथम अजंता amrita Shergill को कहाँ से मिली थी? तो इन्होंने जो भारतीय चित्रकला की जो प्रेरणा ली थी वो अजंता की गुफा से और एलोरा की गुफा से ली थी। एक क्वेश्चन है और मैं आपसे पूछ रही हूँ कि एलोरा का की गुफा का जो चित्र है कितने रुपए के नोट पर बना हुआ है? तो ये भी साथ में रखें, ये भी पूछा जा सकता है। तो 20 रुपए के नोट पर जो है इसका जो चित्र है वो इनका चित्र बना हुआ है। किसका? एलोरा की गुफा का। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं, amrita Shergill की माँ थी, यानी उनकी माँ कहाँ की थी? तो वो जो थी हंगेरियन थी। कैसी थी? हंगेरियन थी। amrita Shergill के चित्रों में किस भाव की झलक दिखाई देती है? तो उनके चित्रों में जो है विषाद की झलक जो है दिखाई देती है। विषाद यानी दुख की, इसकी दुख की झलक। आगे है amrita Shergill के कार्य को प्रोत्साहित किया, यानी उनके कार्य को किसने प्रोत्साहित किया था? तो वो किया था यामिनी राय ने। amrita Shergill भारत कब लौटी? तो वे जो थी 1934 में जो थी भारत लौटी थी। amrita Shergill के पिता का क्या नाम था? तो इनके जो पिता था उनका नाम था उमराव सिंह शेरगिल। क्या था? उमराव सिंह शेरगिल। अमृता की मृत्यु किस आयु, कितने की आयु में हुई थी, कितने वर्ष की थी? तो इनकी उम्र मृत्यु जो थी वो 28 साल की उम्र में हो गई थी। और और ये जो थी कब हुई थी? 5 दिसंबर 1941 में। कब हुई थी? 5 दिसंबर 1941 में। अमृता शेरगिल की प्रसिद्ध कृति 1932 में जो बनी थी young girl, oil on canvas, किस पर बनी हुई थी? ऑयल और कैनवास पे थी। इसका आकार था 133 गुना एक सौ चौंसठ। क्या था? 133 गुना एक सौ चौंसठ। वर्तमान में कहाँ सुरक्षित है? तो ये है national gallery of modern art New Delhi में सुरक्षित है। ये कहाँ पर है? नेशनल गैलरी मॉडर्न आर्ट में। कौन सा चित्र है? यंग गर्ल। किस पे बना है? ऑयल और कैनवास पे। 133 गुना एक सौ चौंसठ सेंटीमीटर जो है इसकी माप है। अमृता शेरगिल ने अपने चित्रों की पहली प्रदर्शनी कहाँ लगाई थी? तो इन्होंने अपने चित्रों की जो पहली प्रदर्शनी थी वो इलाहाबाद में लगाई थी। कब लगाई थी? 1902 फरवरी 1937 को इलाहाबाद में, विश्वविद्यालय इलाहाबाद में जो है इन्होंने लगाई थी। मुंबई के किस होटल में अमृता शेरगिल के चित्रों की प्रदर्शनी लगी थी? तो इनकी जो प्रदर्शनी लगी थी वो ताज होटल में लगी थी, जो कहाँ पर है? मुंबई में स्थित है। प्रसिद्ध तेल चित्र थ्री वुमेन किसने निर्मित किया था? यानी एक चित्र है थ्री वुमेन, वो किसने बनाया था? तो ये चित्र बनाया था अमृता शेरगिल ने। इरविन बैक्टे भारतीय संस्कृति के लेखक कौन थे? ये अमृता शेरगिल के जो थे चाचा थे। कौन थे? चाचा। हाँ, किसे अंग्रेज कवि बायरन का भारतीय संस, संस्करण कहा जाता है? तो इन्हें जो है अमृता शेरगिल को कहा जाता है। कौन से कवि? बायरन जो है कहाँ के कवि है? जो है ये अंग्रेज। अगला है अमृता शेरगिल का विवाह किसके साथ हुआ था? तो अमृता शेरगिल जो थी इनका विवाह जो था विक्टर एगान यानी हंगेरियन चचेरे भाई से इनका विवाह हुआ था। किससे हुआ था? विक्टर, जो इनके क्या लगते थे? चचेरे भाई लगते थे। आगे है अमृता शेरगिल की बहन का क्या नाम था? तो इनकी जो बहन थी उनका नाम था इंदिरा शेरगिल। अमृता विवान सुंदरम की रिश्ते में क्या लगती थी? जो विवान सुंदरम है ये किसके लिए जाने जाते हैं? इंस्टॉलेशन के, इंस्टॉलेशन आर्ट के लिए जो है ये जाने जाते हैं। तो इनकी जो थी क्या लगती थी? मौसी, और इनकी माँ का नाम था इंदिरा। ठीक है, विवान सुंदरम किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रतिष्ठापन कला या इंस्टॉलेशन आर्ट के लिए प्रसिद्ध है। अमृता शेरगिल मुख्य रूप से किस कलाकार से प्रभावित थी? तो ये पाल गोगिन से प्रभावित थी। पाल गोगिन का एक प्रमुख चित्र है, कई बार पूछा गया है, पीला ईसा। क्या है? पीला ईसा। ये चित्र भी काफी प्रसिद्ध है, आप यहाँ से इसे भी याद कर सकते हैं। आगे है अमृता शेरगिल के कुछ चित्रों के नाम बताइए। तो यानी उनके कुछ चित्र कौन कौन से? तो उनका चित्र है दक्षिण भारतीय ग्रामीण बाजार जाते हुए 1937 में, तीन बहनें 1935 में, पर्वतीय महिलाएं, केले बेचने वाली, ब्रह्मचारिणी, हल्दी पीसने वाली, और क्या है, हल्दी पीसने वाली, हल्दी पीसने वाली और इनका चित्र है, ये काफ़ी फेमस है। नववधु का, वधु का श्रृंगार, वधु का श्रृंगार, तो ये भी इनके और काफ़ी प्रमुख चित्र है। अमृता के अमृता का सर्वाधिक चित्र जो है कहाँ सुरक्षित है? तो इनके सर्वाधिक चित्र जो है राष्ट्रीय गैल आधुनिक गैलरी कला संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। बाल वधु किसकी कृति है? तो ये बाल वधु जो है ये amrita Shergill की कृति है या नववधु का श्रृंगार। भारतीय विषयों को पाश्चात्य शैली में किसने चित्रित किया? तो वो किया था amrita Shergill ने। आगे है, अमृता के किस चित्र पर All Indian Fine Arts and Craft Society New Delhi की ओर से स्वर्ण पदक मिला था? तो उस उनका जो चित्र था भारतीय लड़की जो उनका चित्र था इस पर इनको जो है स्वर्ण पदक मिला था। अमृता ने टोरसो नामक चित्र पर चित्र पर कहाँ से पुरस्कार मिला था? तो ये ग्रांड सैलून से जो है इन्हें इनको पुरस्कार मिला था। कौन से चित्र पर? टोरसो पे। amrita Shergill ने अपना स्टूडियो कहाँ पर बनाया था? तो इन्होंने जो था अपना स्टूडियो जो था वो पेरिस में बनाया था। कहाँ पर? पेरिस में। दक्षिण भारत की यात्रा के दौरान अमृता बम्बई में किससे मिली? तो बम्बई में जो थी ये काल खंडरवाला से मिली थी। आगे है, काल खंडलवाला किस रूप में प्रसिद्ध है? तो काल खंडलवाला जो है ये कला इतिहासकार एवं अधिवक्ता है। ठीक है, आगे चलते हैं। मई 1935 में इंग्लैंड के पत्रकार मलकाम मुगलेरीज से मिलने के पश्चात किस दैनिक किस दैनिक समाचार पत्र के के सह संपादक अग्रणी लेखक के रूप में कार्य किया? तो इन्होंने किया था द कलकत्ता स्टेटमैन में। किसमें? द कलकत्ता स्टेटमैन में। बाईस नवंबर 2018 को भारत की सुदबी की नीलामी में अमृता सुदबी की नीलामी में amrita Shergill की कृति द लिटिल गर्ल, कौन सी कृति थी? The little girl in in blue कुल कितने रुपए में बिकी? तो ये जो थी 18.69 करोड़ में जो है ये बिकी थी, 18.69 करोड़ रुपए में ये बिकी थी। तो आप सभी से उम्मीद है कि आपको क्लास पसंद आई होगी। धन्यवाद।